आखिरकार हमने इस विश्व कप 2023 का पहला नेल बाइटर मैच देखा। मोहम्मद नवाज, जो बाबर आजम के मैच विनर हैं, ने फिर से अपनी प्रतिद्वंद्वी टीम को मैच जीतने में मदद की। विश्व कप 2023 के 26वें मैच में Tabraiz Shamsi के चार विकेट और Aiden Markram के बेहतरीन इक्यानवे रनों की मदद से दक्षिण अफ्रीका ने Pakistan को एक विकेट से हरा दिया। इस हार ने Pakistan को इस विश्व कप से लगभग बाहर कर दिया। चेन्नई में Pakistan पहले बल्लेबाजी करते हुए छियालीस दशमलव चार ओवर में 270 रन पर ऑल आउट हो गई। ये चेन्नई की धीमी पिच नहीं थी, ये बल्लेबाजी के लिए अच्छी सतह थी और Pakistan को अपने गेंदबाजी आक्रमण के रूप में इस पिच पर 330 से अधिक रन बनाने चाहिए, जिसका वे विश्व स्तरीय होने का दावा करते हैं, लेकिन हर कोई जानता है कि उनमें किसी भी टीम को 270 से नीचे रोकने की क्षमता नहीं है। रन लेकिन अगर दक्षिण अफ्रीका पीछा कर रहा हो तो कुछ भी संभव हो सकता है, इसीलिए उन्हें चोकर्स के नाम से जाना जाता है। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताएं। Pakistan के लिए बाबर आजम ने आमतौर पर अपनी पुरानी धीमी स्ट्राइक रेट के साथ अर्धशतक बनाया और 50 रन बनाकर तुरंत आउट हो गए। सऊद शकील के बावन रन और शादाब खान की 36 गेंदों पर 43 रन ने कुछ लड़ाई देने की कोशिश की। हालांकि Pakistan के लिए ये काफ़ी नहीं था और वो 270 रन पर ऑल आउट हो गई। दक्षिण अफ्रीका के लिए Tabraiz Shamsi ने शानदार गेंदबाजी करते हुए चार विकेट लिए, वहीं दूसरी ओर मार्को जानसन ने तीन विकेट लिए। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। रन चेज में डीकॉक और बावुमा जल्दी आउट हो गए, लेकिन Aiden Markram ने मोर्चा संभाला। अन्य बल्लेबाज अच्छी शुरुआत मिलने के बावजूद अपने विकेट खो रहे थे, लेकिन Markram ने सूझबूझ से बल्लेबाजी करते हुए एक छोर संभाले रखा और इक्यानवे रन बनाए। लेकिन चौका लगाने की कोशिश में Markram उसामा मीर के हाथों अपना विकेट गंवा बैठे। फिर अगले ओवर में कोएट्जी को शाहीन अफरीदी ने आउट कर दिया और उस समय उन्हें तिरपन गेंदों में 21 रनों की जरूरत थी। फिर महाराज और एंगिडी ने 10 रनों की साझेदारी की, लेकिन हारिस राउफ ने लुंगी एंगिडी को आउट कर दिया। उसी ओवर में Shamsi अंपायर कॉल से बच गए। अगले ओवर में KESHAV MAHARAJ ने नवाज की गेंद पर चौका जड़कर एक विकेट और 16 गेंद शेष रहते दक्षिण अफ्रीका की जीत पक्की कर दी। इस जीत के साथ South Africa अब पॉइंट टेबल में टॉप पर है।